तो आप सभी को नमस्ते, प्रणाम। मैं आपका अपना ठाकुर Prakhar Singh और रात के दस बज चुके हैं और कहानी का जो सिलसिला है बदस्तूर जारी है। कल का जो एपिसोड था, एपिसोड नंबर 292 यानी दो सौ बानवे, कल की वीडियो में ऐसा मैंने आज तक कभी कहा नहीं, लेकिन आज पहली बार मुझे ऐसा लगा, अब पता नहीं कितना मैं सही हूँ या फिर गलत हूँ, लेकिन ऐसा लगा कि कल की वीडियो को जानबूझ के रोका गया, यानी आप लोगों तक पहुँचने नहीं दिया गया। क्योंकि कल जब मैंने वीडियो अपलोड की तो आप लोगों में से लगभग 500 लोग ऐसे थे जिन्होंने लाइव देखा। अब लाइव 500 लोग देख रहे हैं, उसके बाद आधे घंटे में उस पर 2000 व्यूज़ पूरे हुए, 11 बजे तक उस पर 4000 व्यूज़ पूरे हो गए। अब अगर इस, इस एवरेज से अगर आप देखिए, इस एवरेज के हिसाब से आप कैलकुलेट कीजिए तो आप मान के चलिए कि आज तक तो कम से कम उस पर पचास हज़ार व्यूज़ होने चाहिए थे, जैसे आमतौर पर हर वीडियो पे हो जाते हैं। लेकिन ग्यारह बजे के बाद अचानक से किसी ने रिपोर्ट किया या फिर क्या किया कि उस वीडियो पे फिर ये कहा गया यूट्यूब की तरफ से कि आपकी वीडियो में कुछ वायलेंट चीज़ें हैं, जबकि मेरी वीडियो में मैं ना ही कोई क्लिप यूज करता हूँ, ना ही कोई गन कल्चर प्रमोट करता हूँ, ना ही कोई ऐसी चीज़। तो फिर ऐसा क्यों हो गया? उसके बाद फिर जो इम्प्रेशन होता है यूट्यूब में वीडियो आगे बढ़ने के लिए दो चीज़ें ज़रूरी हैं। पहला इम्प्रेशन कि कितने लोगों तक जा रहा, फिर होता है क्लिक थ्रू रेट कि कितने परसेंट लोग उसमें से देख रहे हैं। तो जो मेरी वीडियो का इम्प्रेशन था वो ग्यारह बजे तक था चौबीस हज़ार। उसके बाद एक घंटे में अगर चौबीस हज़ार है तो दो घंटे में ये पचास हज़ार पार हो जाता था। और अगर चौबीस घंटे का फासला देखूँ, यानी कल जब से मैंने अपलोड किया और आज तक, तो हर वीडियो में लगभग इतनी देर में आप मान के चलिए कि मेरी वीडियो का जो इम्प्रेशन होता है पाँच लाख से छः लाख हो जाता है, यानी पाँच छः लाख लोगों के सामने जाता है। उसमें से पचास हज़ार साठ हज़ार लोग ऐसे होते हैं जो देखते हैं। कभी कभार कुछ चीज़ें और वायरल हो जाती हैं तो लाख दो लाख लोग देख लेते हैं। लेकिन कल का जो इम्प्रेशन था वो अभी भी सत्ताईस हज़ार पे रुका हुआ है, यानी सत्ताईस हज़ार लोगों के अलावा किसी और के सामने भेजा ही नहीं गया। और शायद ये सत्ताईस हज़ार लोग ऐसे थे जिन्होंने खुद सर्च किया, जो मेरे चैनल पे गए, उसके बाद उन्होंने उस वीडियो को सर्च करके देखा। तो कभी कभार ज़्यादा सच बोलने का भी ये खामियाजा होता है कि बड़े बड़े लोग ऐसे होते हैं जो नज़र रखते हैं फिर रुकवा देते हैं, और शायद इसी चीज़ का शिकार मेरा वीडियो कल हुआ। खैर इसका कोई दुख या फिर इसका कोई मलाल नहीं है, मैं प्रखर वही रहूँगा, वही बोलता रहूँगा। बस आप लोगों का जो प्यार है वो लगातार मिल रहा है, तो यही चाहिए था, यही चाहिए और यही चाहिए रहेगा। तो गजब का ये अजीब सा इत्तेफाक था। और ये बातें आपको महज इसलिए बता रहा हूँ ताकि कई लोगों ने कमेंट किया। अभी मैंने एक फ़ोटो अपनी पोस्ट की थी, एक मंदिर पे गया था तो दर्शन किया, तो फिर वहीं पे कैमरा ऑन किया, एक फ़ोटो क्लिक करवा ली और फिर पोस्ट कर दी। तो उस पर एक दो लोगों ने कमेंट किया कि कल की स्टोरी कहाँ गई, आपने कल स्टोरी क्यों नहीं सुनाई। तो मुझे लगा फिर शायद कई लोग ऐसे थे जो इन स्टोरी का इंतज़ार करते थे कि अगर अपलोड हुई होगी तो सामने आएगी, लेकिन फिर सामने आई नहीं तो फिर उनके मन में आया होगा कि कहाँ गई स्टोरी। तो मुझे लगा कि आपको बताना चाहिए कि स्टोरी के साथ यही सब चीज़ें हुई, इसीलिए आपको बता रहा हूँ। अब आते हैं आज की कहानी का रुख करते हैं। और आज की कहानी एक ऐसी कहानी है, इस कहानी को शुरू करूँ उससे पहले तीन चार बात मैं आपको शुरू में ही बोल दे रहा। पहली बात कि कभी कभार ऐसा होता है कि कई सत्य ऐसे होते हैं जिनको हम जानते तो रहते हैं, लेकिन लोक लाज के डर से कभी कभार हम बोल नहीं पाते। जब हम बोल नहीं पाते उस सच को अपने मन में रखते हैं, उसके बाद उसी सच की वजह से कई हादसे हो जाते हैं, कई लोगों की जान तक चली जाती। लेकिन फिर लोक लाज का डर ऐसा हमारे ऊपर छाता है कि हम फिर नहीं बोल पाते। और अंत में कई चीज़ें ऐसी होती हैं, कई ज़िंदगियाँ हमारे हाथ से निकल जाती हैं, वक्त निकल जाता है, इज्जत निकल जाती है। तब जाके फिर हम अपने दिल पे पत्थर रख के फिर अपना मुंह खोलते हैं और कहते हैं कि हाँ ये सच्चाई थी, इसके बाद ये सारी चीज़ें हुई होगी, कहीं ना कहीं ये लिंक था। लेकिन फिर क्वेश्चन यही होता है कि अगर ये चीज़ें हम पहले ही बोल देते तो शायद ये चीज़ ना होती। और आज की कहानी में भी ठीक ऐसा ही कुछ होता है। आज की कहानी राजस्थान की है। राजस्थान का एक ज़िला पाली, और इसी पाली ज़िले में एक गांव है ठाकुरवास गांव। दरअसल इसी गांव में एक परिवार रहा करता था। परिवार बेहद गरीब, खाने के एक तरह से लाले पड़े हुए थे। परिवार के जो मुखिया थे मिश्री लाल, बेचारे वायोवृद्ध, शरीर में इतनी जान नहीं, इतनी ताकत नहीं कि कुछ कर लें, कहीं मेहनत मजदूरी कर लें। उनकी एक बीबी थी, वो भी बेचारी बूढ़ी महिला। बाकी एक बेटा था जोगेंद्र मेघवाल। जोगेंद्र मेघवाल पे भी दो बच्चे थे, एक बीबी थी, एक बेटा तेरह साल का, दूसरा बेटा ग्यारह साल का। और पूरे परिवार की जो जिम्मेदारी थी वो जोगेंद्र मेघवाल पे थी। शुरुआत में जो जोगेंद्र मेघवाल थे अपने उसी ज़िले में, अपने उसी गांव के आसपास कुछ काम वगैरह कर लेते। लेकिन इधर जब महंगाई बढ़ी, धीरे धीरे दुनिया आगे बढ़ी, तो कहीं ना कहीं जोगेंद्र मेघवाल को भी लगने लगा कि अब गांव में रह के इस तरह से काम संभव नहीं है। घर में एक बूढ़ा बाप है, एक बूढ़ी माँ है, दो छोटे छोटे बच्चे हैं, उनको भी अब आगे पढ़ाना है, बच्चे बड़े हो रहे हैं। तेरह साल के बाद लगभग आप मान के चलिए कि बच्चों का करियर यहीं से डिसाइड होता है। एक बीबी थी, उसकी भी जिम्मेदारी थी। बस यही सारी चीज़ें थी। जैसे तैसे करके कुछ सालों तक जो जोगेंद्र मेघवाल थे अपने परिवार को आगे बढ़ाते हैं। लेकिन जब गांव में रह के अब परिवार को आगे बढ़ाना मुश्किल हो रहा था, तो फिर जो जोगेंद्र मेघवाल थे ये चले जाते हैं चित्तौड़ और वहीं पे एक सीमेंट की फैक्ट्री में काम करने लगते हैं। अब जोगेंद्र मेघवाल उसी सीमेंट की फैक्ट्री में काम करते हैं। काम करने के बाद जो कुछ पैसे मिलते उसको अपने घर भेज देते, अपने पिता के पास, उसी से घर का खर्च चलता। बाप बीमार होता तो उसकी दवा हो जाती, बच्चे स्कूल जाते तो उनकी फीस हो जाती। और यही चीज़ें कई सालों से लगातार चलती रही। धीरे धीरे वक्त गुजरता रहा। जो जोगेंद्र मेघवाल है इसकी उम्र भी तैंतीस साल हो गई। तैंतीस साल होने के बाद भी ये लगातार मेहनत कर रहा, इस उम्मीद में कि शायद जो बच्चे हैं वो कुछ कर लेंगे, जो ज़िंदगी, जो मशक्क़त मैं झेल रहा हूँ, शायद ये चीज़ें बच्चों को ना झेलनी पड़े।
तमाम चीज़ें बिल्कुल ठीक चलती रही, लेकिन इसी बीच 9 जुलाई को, यानी आज से लगभग 11 दिन पहले, 9 जुलाई साल 2023 को ही ये जो जोगेंद्र था अपने गांव आ जाता है, यानी चित्तौड़ से ठाकुरवास अपने गांव आता है कुछ दिन की छुट्टी के लिए। काम से इसने छुट्टी ली थी। लेने के बाद फिर अच्छा, इसी बीच एक चीज़ और हुई, जब बच्चे बड़े होने लगे, जब उन्हें लगा कि अब कुछ और करना चाहिए, बच्चों की अच्छी जगह दाखिला एडमिशन करवाना चाहिए, तो फिर जो जोगेंद्र मेघवाल था इसी साल के कुछ महीनों पहले, यानी जब ये पिछला साल उनका बीता होगा एग्ज़ाम के हिसाब से मार्च, और अगला सत्र शुरू होने वाला था जुलाई से, तो जोगेंद्र मेघवाल अपने बीवी को और अपने दोनों बच्चों को अपने पास बुला लेता है चित्तौड़ में और कहता है कि तुम लोग यहीं मेरे पास रहो। अब दोनों बच्चे और बीवी उसके पास हैं, घर पे केवल माँ बाप हैं। इसके बाद 9 जुलाई को अपनी बीवी बच्चों को वहीं छोड़ता है। छोड़ने के बाद यहाँ आता है। यहाँ आने के बाद फिर 9 जुलाई को अपने माँ बाप के पास से रुकता है। माँ खाना वगैरह बनाती है, उसके बाद वो खाना खाता है। 9 तारीख 10 तारीख तक अपने पूरे गांव में घूमता है, सारे लोगों से मिलता है, हंसी मजाक ठिठौलियाँ ये सारी चीज़ें होती हैं। उसके बाद 11 तारीख को जोगेंद्र मेघवाल जो था अपने घर से किसी काम से निकलता है। निकलने के बाद कहता है कि मैं जा रहा हूँ वापस, उसके बाद कुछ दिन बाद आऊँगा। अब माँ बाप को ये बात बोली, माँ बाप भी एकदम भारी मन से अपने बेटे को विदा करते हैं। विदा करने के बाद फिर माँ बाप अपने कामों में बिजी हो जाते हैं। उसके बाद एक दो घंटे बीतते हैं। जब एक दो घंटे बीतते हैं तो फिर माँ कहती है कि काम कीजिए, आप फ़ोन कीजिए पहुँचा या नहीं पहुँचा। क्योंकि माँ का दिल था, हर बार ऐसा होता है कि माँ जब जानती है कि बच्चा कहीं जा रहा है तो माँ का दिल बैठने लगता है अगर एक दो घंटे में कंफर्मेशन ना हो जाए कि बेटा पहुंचा या नहीं। अब जैसे ही माँ ये बात बोलती है तो पिता भी अपने बेटे को फ़ोन करता है और बेटे का जो फ़ोन है वो नहीं लगता। अब बेटे का फ़ोन नहीं लगता तो फिर बहू को फ़ोन करता है, कहता है कि क्या जोगेंद्र पहुंचा या नहीं। लेकिन जैसे ही बहू फ़ोन उठाती है तो कहती है कि नहीं। अब रास्ता केवल आधे घंटे का और दो घंटे से ज़्यादा का वक्त गुजर गया और जोगेंद्र पहुंचा नहीं। इधर जोगेंद्र का फ़ोन नहीं लग रहा। माँ बाप को लगा कि हो सकता है कि रास्ते में कहीं रुक गया हो या फिर कहीं काम पे चला गया हो। थोड़ी देर तक और इंतज़ार करने का फैसला करते हैं, एक आध घंटे और इंतज़ार करते हैं, उसके बाद फिर फ़ोन करते हैं, लेकिन फिर फ़ोन नहीं लगता। उसकी बीवी को फ़ोन करते हैं तो बीवी जब फ़ोन उठाती है तो फिर कहती है कि नहीं आए। अब लगभग चार घंटों से जब यही चीज़ माँ बाप जब सुन रहे हैं, जो पिता थे खासकर मिश्री लाल, जब वो बार बार फ़ोन करके सुन रहे हैं, तो कहीं ना कहीं अब दिल की धड़कनें भी बढ़ रही हैं कि बेटा कहाँ गया। परेशान भी हो रहे हैं, बेटे को फ़ोन कर रहे हैं तो बेटे का फ़ोन नहीं लग रहा। बीवी वही बराबर जवाब दे रही कि अभी तक तो आए नहीं। इधर जब पत्नी लगातार यही बात सुन रही कि वो घर से निकले हैं लेकिन आए नहीं, तो वो भी परेशान, वो भी कहती है कि आप पता कीजिए कहाँ गए। इधर बीवी भी अलग अलग जगहों पे फ़ोन करती है। अब चाहे माँ बाप फ़ोन कर रहे हैं इधर उधर, चाहे पत्नी फ़ोन कर रही, कहीं से भी जोगेंद्र मेघवाल का कुछ भी पता नहीं।
अब ग्यारह तारीख धीरे धीरे पूरा बीत गया, पति पत्नी परेशान है, मतलब माँ बाप परेशान है, इधर बीवी परेशान, उधर बच्चों का रो रो के बुरा हाल, लेकिन इधर जोगेंद्र का कुछ भी पता नहीं। बारह तारीख होते होते तो पूरे गांव में खबर हो गई कि जोगेंद्र गायब हो गया। अब पूरे गांव के लोग परेशान, गांव वाले खोज रहे हैं, इधर उधर फ़ोन कर रहे हैं, इधर उधर दौड़ भाग कर रहे हैं, लेकिन कहीं से भी कोई भी सुराग या फिर कोई भी सबूत या फिर कोई भी जानकारी ऐसी नहीं मिली जहां से कुछ भी पता चले। सारे रिश्तेदारों के यहाँ पूछताछ कर ली गई, सारे दोस्तों के यहाँ पूछताछ कर ली गई, जहाँ काम करता था वहाँ पे भी पत्नी जाती है और पूछताछ करती है, लेकिन जब कहीं से भी कोई सुराग या फिर कोई ऐसी जानकारी नहीं मिली तो फिर और कोई चारा नहीं बचा और सारे लोग जाते हैं पुलिस स्टेशन, जो थाना था सिरियारी थाना, और वहाँ पे जाने के बाद कंप्लेन दर्ज करवा देते हैं। अब कंप्लेन दर्ज हुई तो पुलिस वाले भी अब खोजबीन शुरू करते हैं। पुलिस वाले गांव में आते हैं, घर वालों से पूछताछ करते हैं कि कब गया था, कहाँ गया था। उसके बाद फिर बीवी से पूछताछ करते हैं कि क्या किसी से कोई वहाँ पे दुश्मनी तो नहीं। इधर घर वालों से भी पूछते हैं कि क्या किसी से गांव में कोई रंजिश तो नहीं। इसके बाद फिर उम्र पूछते हैं तो पता चलती है कि पैंतीस साल। अब पुलिस वाले फिर पूछते हैं कि कहीं कोई अफेयर वगैरह तो नहीं किसी से, क्योंकि आमतौर पे अब आजकल के टाइम में ना इश्क का कोई उम्र रह गया है, ना ही अफेयर का कोई टाइम रह गया, किसी भी उम्र में किसी का किसी से अफेयर हो जाता है। तो जब ये चीज़ें पुलिस वाले लगातार पूछ रहे थे, क्योंकि उनको भी डाउट था कि कहीं ऐसा तो नहीं कि किसी के साथ कोई अफेयर हो और ये भाग गया हो। लेकिन जब तमाम तरह से पूछताछ पुलिस वाले करते हैं और कहीं से भी कोई ऐसा जवाब या फिर कहीं से कोई ऐसा क्लू नहीं मिलता कि इसका कहीं कोई अफेयर था या फिर कोई ऐसी बात थी, तब पुलिस वाले परेशान कि एक आदमी के गायब होने के पीछे जो वजह होती है, या तो कोई अफेयर होता या तो कोई दुश्मनी हो या फिर कोई पैसे का मामला। लेकिन यहाँ तो परिवार वाले सारी चीज़ें इनकार कर दे रहे हैं कि किसी से कोई अफेयर भी नहीं था, किसी से कोई रंजिश भी नहीं थी, पैसे का भी कोई मामला नहीं, ज़मीन का भी कोई विवाद नहीं, तो एक अच्छा भला आदमी गया कहाँ। अब ये तमाम चीज़ें पुलिस वाले पूछताछ करते रहते हैं, तमाम तरीके से छानबीन करते रहते हैं। वक्त धीरे धीरे गुजरता रहता है। अब जैसे जैसे वक्त गुजर रहा तो घर वाले भी परेशान हो रहे हैं, आसपास के लोग भी परेशान हो रहे हैं। जो पड़ोसी थे, जो घर के ही लोग थे, खानदान के लोग, वो सारे लोग अब लगातार घर के साथ एकदम कंधे से कंधा मिला के खड़े हैं। चाहे वो चचेरा भाई मदन हो, चाहे गांव के और लोग हों, चाहे वो सुंदरलाल हो, ये सारे लोग गांव के ऐसे लोग थे जो इस परिवार से कहीं ना कहीं ताल्लुक़ रखते थे, दूर का कुछ ना कुछ रिश्ता था। सारे लोग अब मदद कर रहे हैं। मदन और सुंदरलाल खासकर ये दोनों परिवार के सबसे क्लोज थे। ये सारे लोग भी लगातार जांच पड़ताल करवा रहे हैं। कभी ये पुलिस वालों के चक्कर काट रहे हैं, कभी ये थाने का रुख कर रहे हैं, कभी दोस्तों से, कभी रिश्तेदारों से, कभी आसपास के इलाकों में छानबीन कर रहे हैं। वक्त धीरे धीरे निकल रहा, एक एक दिन धीरे धीरे कट रहा। चाहे माँ बाप हो, चाहे आसपास के लोग हों, चाहे बीबी हो, चाहे बच्चे हों, सबका कलेजा बैठ रहा। लेकिन कहीं से भी कोई ऐसा क्लू, कहीं से भी कोई ऐसा सुराग नहीं मिला जहां से इस मामले का खुलासा हो।
अब जैसे जैसे दो चार दिन गुजर गए और पुलिस वालों के हाथ खाली थे, तो पुलिस वालों को भी कहीं ना कहीं एक तरह से बेइज्जती लग रही थी। अब पुलिस वाले काम ना करे और कुछ ना मिले तब तो पुलिस वालों को चैन रहता है कि चलिए हमने कुछ किया ही नहीं तो कोई आउटपुट नहीं। लेकिन जब पुलिस वाले कायदे से काम करते हैं और तब उन्हें कोई चीज़ नहीं मिलती, तो कहीं ना कहीं ऐसे केसेस को पुलिस वाले बड़ा चैलेंजिंग ले लेते हैं। और इस मामले में भी ठीक है ऐसा ही कुछ हो रहा था। पुलिस वाले इस मामले को बड़ा चैलेंजिंग लेते हैं, लगातार जांच पड़ताल करते हैं, लेकिन जब कहीं से कोई क्लू, जब कहीं से कोई सुराग या फिर कोई ऐसी जानकारी नहीं मिली, तो फिर पुलिस वालों ने एक काम किया। और ये काम था कि गांव में अब एक एक लोगों से गुपचुप तरीके से छानबीन शुरू की, क्योंकि अब उन्हें पता था कि ये टेक्निकल सर्विलांस के दम पे इस मामले में कुछ खुलासा नहीं होने वाला। जो कुछ खुलासा होगा वो प्रिमिटिव तरीके से ही होगा। गांव में अलग अलग लोगों से पूछताछ कर रहे हैं, गांव में अलग अलग लोगों से छानबीन कर रहे हैं, सबको हौसला दे रहे हैं, सबको हिम्मत दे रहे हैं कि अगर किसी के पास कोई जानकारी हो, किसी ने कोई बात सुनी हो, कोई र्यूमर सुना हो या फिर कोई ऐसी संदिग्ध चीज़, कोई ऐसा हौफा उड़ा हो, कोई भी ऐसी बात हो जो आप किसी से ना बताना चाह रहे हो, तो आप प्लीज़ हम लोगों से शेयर कीजिए। अब पुलिस वाले ये बात सुनते हैं, पुलिस वाले ये बात लोगों से कहते हैं। इधर जब ये बात पिता के कानों तक पहुंचती है कि पुलिस वाले इस तरह से पूछताछ कर रहे हैं, तभी एक पिता के पास, यानी जो सुंदरलाल थे, यानी मिश्री लाल, माफ़ कीजिएगा, मिश्री लाल जो जोगेंद्र मेघवाल के पिता थे, उनके पास गांव का ही रहने वाला सुंदरलाल आता है। आने के बाद एक जानकारी देता है और कहता है कि जहाँ तक मुझे याद है कि ये जो जोगेंद्र था, ये ग्यारह तारीख को, जिस तारीख को ये गायब हुआ, उस तारीख को ये मदन के पास था, यानी मदन लाल। मदन लाल के साथ मैंने उसको जाते हुए कहीं देखा था, जो सामुदायिक सार्वजनिक शौचालय है उसी के पास मैंने देखा था, वो किसी के साथ जा रहा था। ये मदन लाल ही था। और मदन लाल तो ऐसा बता रहा है कि उसने देखा तक नहीं। तो एक काम कीजिए, कहीं ना कहीं मदन लाल तो ऐसा नहीं कि कुछ जानता हो। अब जैसे ही ये बात पिता सुनता है तो पिता को भी कुछ बातें याद आती है। पिता फौरन भाग के थाने जाता है। जाने के बाद फौरन थाने में कहता है कि साहब मुझे एक बात याद आ गई, मैं बताना तो नहीं चाह रहा था लेकिन अब बता दे रहा हूँ। पुलिस वाले कहते हैं कि ऐसी कौन सी बात है? तब पिता कहता है कि जो मदन लाल है इसका मेरी बहू से अफेयर था, यानी नाजायज़ संबंध, और सुंदरलाल बता रहा है कि मदन लाल ही आखिरी बार मेरे बेटे के साथ देखा गया, तो कहीं ऐसा तो नहीं कि मदन लाल ने ही मेरे बेटे के साथ कुछ किया हो। अभी ग्यारह तारीख को लड़का गायब हुआ था, सत्रह तारीख को पिता जो था ये बातें बोलता है, यानी छः दिन तक पिता चुप था। सत्रह तारीख को जब ये बातें बोलता है तब जाके पुलिस वालों को एक क्लू मिला। पुलिस वाले फौरन मदन लाल को उठाते हैं। उठाने के बाद अब पुलिस का पुलिसी अंदाज, पुलिसी अंदाज के आगे मदन लाल टूट भी जाता है। टूटने के बाद अब अपना एक बाले जुर्म करता है और कहता है कि हाँ मैंने कत्ल किया। उसके बाद जब पुलिस वाले वजह पूछते हैं तो उसने जो वजह सुनाई, इस वजह के हिसाब से जो जोगेंद्र था, जोगेंद्र मेघवाल, ये तो काम के सिलसिले में चला जाता है चित्तौड़। घर पे उसकी बीबी अकेली और माँ बाप बूढ़े। इसी बीच जो मदन लाल था उसका भी आना जाना हो गया, क्योंकि वैसे भी रिश्ते में भाई लगता था जोगेंद्र का। साथ ही अब घर पे कोई होना चाहिए तो मदन लाल ही कभी कभार साग सब्जी लाने चला जाता था। जो मिश्री लाल थे जोगेंद्र के पिता, उनको भी अच्छा लगता था कि चलो बुढ़ापे में बेटा ना सही भतीजा तो सहारा बना। अब अक्सर ये घर पे आता रहता और इसी दौरान जो जोगेंद्र की वाइफ थी उससे उसका संबंध हो जाता है। दोनों में नज़दीकियाँ बढ़ती हैं। अब नज़दीकियाँ बढ़ने के बाद दोनों फिर एक दूसरे का चक्कर लगाने लगे। अब जब चक्कर लगाने लगे तो कहीं ना कहीं इस बारे में जो जोगेंद्र लाल के पिता थे मिश्री लाल, उनको भी भनक लग जाती है। अब अक्सर ऐसा होता कि न चाहते हुए भी जो ये था मदन लाल अक्सर घर पे आ जाता। आने के बाद अक्सर भाभी भाभी करते भाभी के कमरे में चला जाता। कई बार जो दादी माँ थी यानी जोगेंद्र की दादी माता जी, उन्होंने कई बार भी ऐसे आपत्तिजनक हालत में दोनों को देखा। इधर मिश्री लाल भी कई बार ऐसा होता कि रंगे हाथ पकड़ लेता। तो फिर जब ये सारी चीज़ें लगातार चलती रहीं तो फिर मदन लाल की हरकतों से जब वो परेशान हुए तो उन्होंने फिर अपने बेटे जोगेंद्र को कहा कि एक काम करो बेटा, तुम अपनी बीबी और अपने बच्चों को लेके चले जाओ, चूँकि यहाँ पे अच्छे स्कूल नहीं है, तुम वहीं पे रखो, वहीं पे पढ़ाओ। और ऐसे भी तुम काम पे जाते हो, उसके बाद घर आते हो, खाना बनाते हो, तो तुम्हारी बीबी रहेगी तो खाना वगैरह भी बना देगी। अब कायदे से जो सच्चाई पिता को बतानी चाहिए थी वो सच्चाई पिता शायद यही सोच के चुप हो गया कि किस मुंह से मैं अपने बेटे को ये सारी चीज़ें बताऊं। अब जोगेंद्र ये बात सुनता है, उसको भी पिता की बात ठीक लगती है, अपनी बीबी और अपने बच्चों को लेके चला जाता है। इधर जब अपनी बीबी और अपने बच्चों को लेके चला गया तो मदन लाल के इश्क पे एक तरह से ताला लग गया। वहाँ जाने के बाद ना ही अब मुलाकात हो पा रही, ना ही बातचीत हो पा रही। लगातार मदन लाल कांटेक्ट करने की कोशिश कर रहा, लगातार बातचीत करने की कोशिश कर रहा, लेकिन अब बातचीत का कोई जरिया ही नहीं, कोई संसाधन ही नहीं। आए दिन ऐसा होता कि ये फ़ोन करता तो बीवी भी अब कहीं ना कहीं पीछा छुड़ाने लगी और कहती कि मैं अपने पति के साथ हूँ, बात करूँगी तो पकड़ी जाऊँगी। अब जब ये चीज़ें लगातार चलती रही, मदन लाल लगातार परेशान होता रहा। लेकिन इसी बीच 9 जुलाई को जब जोगेंद्र मेघवाल आता है तो आने के बाद जब ये जोगेंद्र मेघवाल को देखता है तब इसे लगता है कि अब यहाँ से कुछ ऐसा करना चाहिए जिससे अब उसका प्यार जो है बिना रोक टोक के परवान चढ़ सके। तो फिर क्या करे? तो फिर इसके दिमाग में आता है कि क्यों ना मैं इसका कत्ल कर दूं। इसका कत्ल कर दूंगा, बीवी यहाँ पे आ जाएगी अपने ससुराल, जहाँ इसका पैतृक गांव है ठाकुरवास गांव। यहाँ पे आने के बाद फिर यहीं रहेगी, उसके बाद पति भी नहीं रहेगा तो ये मेरे ही साथ रहेगी, पांचों उंगलियां मेरी घी में होंगी और ऐसा कत्ल करूंगा कि किसी को भनक तक न लगेगी, तो यहाँ से भी मैं बच जाऊंगा।
अब 9 तारीख से ये प्लान बनाता रहता है, लगातार तरह तरह के प्लान, तरह तरह की चीज़ें सोचता रहता है, लेकिन हर प्लान में कोई ना कोई दिक्कत थी। लेकिन इसी बीच 10 तारीख आते आते इसने कुछ सोच लिया। 11 तारीख को जब जोगेंद्र जाने लगता है तो रास्ते में ही ये जोगेंद्र से मिलता है। मिलने के बाद कहता है कि काम करो, इतने दिन हो गए तुम आए हो, उसके बाद फिर चले जा रहे हो, लेकिन कभी तुम्हारे दिमाग में नहीं आ रहा कि तुम्हारा छोटा भाई गांव में है, परेशान है, उसको एक आध बोतल शराब पिला दी जाए, उसके साथ कुछ पार्टी कर ली जाए। अब जोगेंद्र जब ये बात सुनता है तो जोगेंद्र कहता है कि अरे यार ऐसी क्या बात है, अभी के अभी चलो। और इसी मौके की तलाश में तो मदन लाल 2 दिन से भटक रहा था। फौरन जोगेंद्र को अपने साथ बाइक पे बैठाता है, बैठाने के बाद लेके जाता है। जाने के बाद फिर एक जगह पे बाइक रोकता है, फिर ये लोग शराब खरीदते हैं, उसके बाद फिर शराब पी जाती है। ज़्यादातर शराब ये जोगेंद्र को पिला देता है, खुद ना बराबर पीता है। अब शराब पीने के बाद फिर जब जोगेंद्र नशे में धुत, फौरन उसने जो कुल्हाड़ी छुपा के वहीं रखी थी उस कुल्हाड़ी को ये निकालता है। निकालने के बाद सबसे पहले उसकी गर्दन को काट के अलग कर देता है, गर्दन को काट के अलग कर देता है। अलग करने के बाद फिर उसके दोनों हाथ काटता है, दोनों पैर काटता है, धड़ काटता है। उसके बाद सारे बॉडी पार्ट्स को यूं ही आधे घंटे तक छोड़ देता है ताकि खून का एक एक बूंद, एक एक कतरा उसके शरीर से निकल जाए। आधे घंटे तक इंतज़ार करता है। <clears throat> इंतज़ार करने के बाद जब खून का एक एक कतरा निकल जाता है तो फिर शरीर के सारे अंगों को ये एक बोरे में रखता है। बोरे में रखने के बाद एक जगह है बोरी मादा, इसी बोरी मादा के पास ये जाता है, उस बोरे को खोलता है। खोलने के बाद देखता है कि पास में एक नाला है, बरसाती नाला। वहीं पे फिर उस बोरे से धड़ को निकालता है, यानी चेस्ट का पार्ट उसको निकालता है। निकालने के बाद उसको उस नाले में फेंकता है। फेंकने के बाद एक बड़ा सा पत्थर उसके ऊपर फेंक देता है। उसके बाद बाकी बॉडी पार्ट्स को फिर अपने साथ लेके चल पड़ता है। चलता जाता है, चलता जाता है, 1 किलोमीटर, 2 किलोमीटर, 10 किलोमीटर, देखते ही देखते 20 किलोमीटर का सफ़र करके ये पहुंच जाता है अपने ही गांव, ठाकुरवास गांव। वहाँ पे पहुंचने के बाद फिर वहीं पे एक बड़ा प्रसिद्ध मंदिर है उस गांव के लिए, भैरूनाथ मंदिर। ये उस मंदिर में जाता है और उस मंदिर के बगल एक बगीचा है, वहाँ पे जाता है। जाने के बाद फिर वहाँ एक गड्ढा खोदता है। खोदने के बाद सर, हाथ और पाँव उस गड्ढे में दबा देता है। दबाने के बाद फिर एक आम का पेड़ लाता है, क्योंकि इसे डाउट था कि अगर मैं गड्ढा खोदूंगा तो लोग डाउट करेंगे कि गड्ढा खोदा क्यों और गड्ढे में इस तरह से मिट्टी फिर क्यों डाल दी, क्योंकि 2-4 दिनों बाद फिर ये र्यूमर उड़ जाएगा कि कोई गायब है। तो फिर एक आम का पेड़ लाता है। पेड़ लाने के बाद उसी लाश के ऊपर ये आम का पेड़ लगाता है। पेड़ लगाने के बाद फिर बाकायदा गड्ढे को भर देता है। भरने के बाद लगातार फिर ये 9-11 तारीख से ही उस परिवार के साथ लगातार जाता रहता है, लगातार थाने के चक्कर लगाता रहता है। लेकिन जब ये लेके जा रहा था मदन लाल जोगेंद्र को, तो इसी बीच गांव का ही रहने वाला सुंदर लाल देख लेता है और उसके पिता को जाके बताता है।
उसके बाद लगातार ये छः दिनों तक उस आम को पानी देता रहता है ताकि गांव के लोगों को लगे कि मैंने तो यहाँ पे महज आम का पेड़ लगाया था। और जैसा मैंने शुरू में आपसे कहा कि पिता को शुरू से पता था कि जो मदन लाल है उसका अफेयर है उसकी बहू के साथ, लेकिन लोक लाज के डर से शुरुआत में ना ही उसने अपने बेटे को बताया। और जब कत्ल हो गया तो लोक लाज के डर से छः दिनों तक जो पिता था ना ही उसने पुलिस को ये जानकारी दी कि हाँ ये अफेयर तो था, जबकि पुलिस वाले बार बार पूछ रहे थे कि किसी से किसी का कोई अफेयर तो नहीं। लेकिन पिता बेचारा शायद छः दिनों तक वो समझ नहीं पाया। उसके बाद फिर छः दिनों बाद जब उसे समझ में आया तब जाके उसने बोला। इसके बाद जब ये मामला खुला उसके बाद भी कई चीज़ें हुई। पहला, ये परिवार बेहद गरीब था, तो इस परिवार के लिए फिर सोशल मीडिया पे कुछ चीज़ें चलाई गई, कुछ कैंपेन हुए, लगभग दो तीन लाख रुपए इकट्ठा किए गए। उसके बाद इस परिवार को दिया गया, क्योंकि एकमात्र जो कमाने वाला था वो जोगेंद्र था। इसके बाद अभी परिवार वाले जो हैं शायद लाश लेने से भी उन्होंने इनकार कर दिया, क्योंकि कारण था कि परिवार वालों का कहना है कि एक आदमी इस तरह से कत्ल नहीं कर सकता, इसमें कई और लोग शामिल होंगे। बहरहाल पुलिस वाले इस थ्योरी पे भी काम कर रहे हैं, लेकिन कोई ऐसी चीज़ नहीं मिली है। अभी तक जो नाम निकल के सामने आया वो केवल मदन लाल का था, लेकिन परिवार वालों का ये कहना है और कहीं ना कहीं ये कहना सही भी हो सकता है। तो जैसा कुछ होगा मैं आपको आगे बताऊंगा अगर कुछ निकल के सामने आता है तो। फिलहाल ये थी पूरी कहानी। अब आते हैं कल के सवाल पे। और कल का मेरा सवाल था कि आपने एक शब्द सुना होगा, औरत। हम सभी यूज कर देते हैं, आप भी करते हैं, मैं भी करता था, लेकिन इस औरत शब्द का असल मतलब क्या है? तो इस औरत शब्द का जो असल मतलब है ये अपने आप में बेहद शर्मनाक और बेहद घिनौना है। औरत शब्द जो है वो बेसिकली लिया गया है अरबी शब्द के, अरबी और फारसी सब एक शब्द है औरह। और इस औरा शब्द का जो मतलब होता है वो फीमेल बॉडी का जो गुप्तांग होता है, यानी प्राइवेट पार्ट, जिसे शुद्ध रूप से योनि बोलते हैं, यही औरा होता है। यानी उस फारसी भाषा में जिस शब्द से लिया गया उस भाषा में स्त्री जाति का या फिर नारी का, जहाँ हम लोग इतना सम्मान करते हैं, वहाँ उस नारी का केवल और केवल एकमात्र मतलब है, वो है उसका प्राइवेट पार्ट, यानी उसको उसके सिर्फ प्राइवेट पार्ट से ही जाना जाता है। आप सोच के देखिए कि आपको कैसा लगे एज ए पुरुष कि आपको सिर्फ आपके प्राइवेट पार्ट से ही जाना जाए, बाकी आपकी कोई व्यक्तिगत या फिर कोई आपकी जातिगत पहचान ना हो। अब उसके बाद भी हम ऐसी चीज़ों को अपनाते हैं, लगातार बड़े धड़ल्ले से बोलते हैं, बड़ी प्रसन्नता होती है कि हम इतने सिविलाइज्ड हैं कि हम औरत बोल रहे हैं, हम नारी नहीं बोलना चाहते, हम स्त्री नहीं बोलना चाहते, हम औरत बोलेंगे। लेकिन इस शब्द का इतना गंदा मतलब है। शायद आपसे यही उम्मीद है कि इस शब्द का मतलब जानने के बाद आप दो चार दस लोगों को और बताइए, साथ ही इस शब्द को प्रयास कीजिए कि ना बोलिए, क्योंकि अपने आप में एक गाली है एक स्त्री जात के लिए। तो इस सवाल का जो सही जवाब दिया वो दिया है तौसीफ़ खान जी हैं, अंशुल जलौन जी हैं, अजय गर्ग जी हैं, सागर बागड़े जी हैं और सुरेश जी हैं, सुमन जी हैं, महिमा जी हैं, शिवबख्श सिंह जी हैं बाराबंकी से, अभिषेक भारद्वाज जी हैं केरठल से और मोहम्मद खान जी हैं मुंबई से, और सिराज अंसारी जी हैं, मिस्टर सुप्रा जी हैं और अब्दुल हनन खान जी हैं पाकिस्तान से, सुबोध कुमार जी हैं। तो आप तमाम लोगों ने बिल्कुल सही जवाब दिया, तो आप तमाम लोगों को दिल से शुभकामनाएं। अब आते हैं आज के सवाल पे, और आज का मेरा सवाल है कि हरित क्रांति में अपने योगदान के लिए किसे सबसे पहला विश्व खाद्य पुरस्कार मिला था? ये अनेक पुरस्कार है, विश्व खाद्य पुरस्कार इसको सबसे पहला हरित क्रांति में जिसने सबसे ज़्यादा योगदान दिया था उसे मिला था। तो ये कौन थे? अगर आपको इसके बारे में कुछ पता हो तो कमेंट करके बताइएगा, नहीं पता हो तो कल का इंतजार कीजिएगा। साथ ही ऐसी वीडियो देखने के लिए, ऐसी कहानियों को सुनने के लिए वीडियो को लाइक करके अपना प्यार दीजिएगा। तो आपसे कल फिर मुलाकात होगी किसी दूसरी कहानी के साथ, तब तक अच्छे रहिए।